मुंबई मदे एसारी हाप प्रकल पमोठय प्रमाना मदे सरकारी एंत्रेना राव्युता है मुंबई चेम्बूर पंचेचिल नगर मदे एसारी चा माध्य मातुन धोपड़े तोड़ून तिधे बीडिंग बाननेत आली पंचे बांध काम केले मुझे लोकांचे घरन ना गरती लाग ली जो आप देखेंगे 18 साल हो गया है घर में 18 सालों से 80 से 70 परसेंटेट घरों में लिके जाए और हर घर में इंसान कैसी जिन्दी जिरा है पहला जोपड़ा होती है जोपड़ा रहती है कैसा स्लम यह बिल्डिंग हो गई खड़ी लेकिन यह जोपड़ा ही खड़ी हुई है यह सारे की इंजिनियर जो है जो मिलावटी चीज को चेक नहीं किया है और इस तरह से बनाके दिये जो आरहाई सालों में हर घरों में पानी के लिकेज हो रही है हर घरों में बातरूम से लेके कोई भी चीज की सुविधा नहीं है आज आम जानता मर रही है लेकिन यह सारे अधिकारी इस पर ध्यान क्यों नहीं दे रह तेया मुला पंचे शिलनगर मधील लोग गेला ब्याननो द्यूसा पसुन साकली उकोशनला बसलेले आहे आमाला अमाला हे सांगितले कि तुमाला ही ते वन बेच के रूम मिलेल बुलान ना तुम्चा गारडन मिलेल तुम्चा घरा समोर गेट असेल पारकिंग असले शिवीदा संगोन आमाला भुरा टाकली आने आमाला आमसे घर चापार काडले माला दो नाजर बारा पसुन ते दो नाजर एकोशनले सात वर्श जले आज़ों मेला नाई बिल्डर नी मला एक-एक वर्शनी भाड़ दिले मदे मदे भाड़ बंदा केले होता आता आमी सारका कोरटात के स्टाकून भेरा घलून तेनी आता आमाला भाड़ चालू केले अनि ब्रश रेया ठिकानी प्रॉबल्म आसा है कि आमची जे पानी चे टाकी आहे खाली गाउन ला थीचा बाजोलात ढृट टाकी गेले ले मुझे ड्रीनेज लाइन गेले ले अणि ती लाइन उवग फ्लो जाली कि ते ड्रीनेज ने पानी या परेने चा टाकी मदे उतांड हो अणि त्या पानी गवाशन ले ते बाग पड़ाव लाग दना कि आई दो बाद बह। अगर समझा पंदर दिवसर देचे होती आमी चर्चा करून तुमसा दो प्रब्लीम है तो आमी शोडू अगर समझा पंदर दिवसर आमचे कुठले मागन्या जर्ग मानने जाले नहीं कि आमाला तेचा शानिशा जाली नहीं तर आमी एक अंदोलन भवी आसा अंदोलन वक्षा बंगले होती करना होत आसा आमी तेटी गणी रिखले केलने आनि थ्या मध्यमातु आमची पूर्ची गण निती चालू पंचसिल नगर मधिल लोकान घर मिलावे या साथी आपन एसारे चे आधिकारी दिपक कपूर यनना निवेदन देव शक्ता एंचा नंबर आहे 02226591314 चेमबूर्चसिल नगर मधून आमोल लाल जरे इंडिया अनहट साथी कर दोल अनहें लो पहाँ करें वोय आमोल कि आधिकारी आमोल लोग्ताÁ झालु बायर नगर वेता है henry त di वनल झमल एाइभ बोनना एंडर मिलाम स्टान खें।